हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है window update error zero X eight double zero seven zero six five two. इस तरह का एरर आता होगा विंडो 11 10 के अंदर, तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। जब आप विंडो 11 या विंडो 10 या कोई भी विंडो आप update करते हैं तो उस टाइम पे इस तरह का एरर आता है, तो इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताऊंगा। इसको फिक्स करने के लिए बहुत सा तरीका है, इनमें से आपको कुछ तरीका बताता हूँ कैसे आपको फिक्स करना है। आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। यदि आपके केस में सिस्टम टाइप नहीं सेलेक्ट होगा तो यहाँ पे क्लिक करके आप सिस्टम टाइप सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अदर ट्रबल शूट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो update. इसके आगे आप देखेंगे तो यहाँ पे रन होगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से प्रॉब्लम को डिटेक्ट करना शुरू कर देगा और ऑटोमेटिक जो भी बग होगा यानी जो भी प्रॉब्लम होगा उसको फिक्स कर देगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको आपको ट्रबल शूट कर लेना है। इसके बाद इस तरह से आपके केस में आ जाएगा, यानी ट्रबल शूट हैज कंप्लीटेड आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को भी यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था यह प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अब मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सर्विसेज, इस तरह से टाइप कीजिएगा। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है विंडो update. यहाँ पे आप सर्च कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो update, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख लीजिएगा आपके केस में यहाँ पे ऑटोमेटिक है या नहीं। यदि आपके केस में यहाँ पे ऑटोमेटिक नहीं सेलेक्ट होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रीस्टार्ट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से आपको इसको रीस्टार्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है बैकग्राउंड इंटेलिजेंस सर्विस। यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा बैकग्राउंड, यहाँ पे आप सर्च कर लीजिएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं ऐसे ही आपके केस में भी दिख जाएगा बैकग्राउंड इंटेलिजेंस ट्रांसफर सर्विस, इसको आपको सर्च कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में यहाँ पे मैनुअल है तो आपको क्या करना है, ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से स्टार्ट कर देना है। यदि स्टॉप होगा तो यहाँ से स्टार्ट कर देना है, यदि पहले से स्टार्ट होगा तो आपको क्या करना है, इसको रीस्टार्ट कर देना है। तो ये चीज आप यहाँ से कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था यह प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अब मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नोटपैड टाइप कर देना है। यहाँ पे आपको नोटपैड दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से आपके केस में नोटपैड ओपन हो जाएगा।
अब आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद वहाँ पे आपको कुछ कमांड दिख जाएगा, उस कमांड को आप कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इस कमांड को यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना। पेस्ट करते हैं इस तरह से कमांड दिख जाएगा। यही कमांड वहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो आपको क्या करना है, इसको वहाँ से आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से आप देख लीजिएगा, स्टार्टिंग यहाँ से होगा और एंडिंग यहाँ पे है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव एज पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं जैसा फाइल नाम डाल रहा हूँ एग्जैक्ट वैसा ही आपको फाइल नाम टाइप कर लेना है। जो लेटर कैपिटल है उसको आपको कैपिटल में टाइप करना है, जो लेटर स्मॉल है उसको आपको स्मॉल में टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे सेव हो जाएगा। आप देख रहे हैं आपके केस में भी इस तरह से फाइल सेव हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा रन एडमिनिस्ट्रेटर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से ऑटोमेटिक रन होना शुरू हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आकर रुक जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को जरूर आपको रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करने के बाद अब आप चेक कर सकते हैं आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अब मान लीजिए फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है माइक्रोसॉफ्ट अपडेट कैटलॉग, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपके केस में जिस भी update के अंदर ये एरर आता है वो यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। इस तरह से आपके केस में होगा, वहाँ पे जिस भी update के अंदर एरर आता होगा तो वहाँ पे आप देखेंगे तो केबी से शुरू होगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। आपके केस में किसी भी update के अंदर कोई भी एरर आता है, update नहीं हो पा रहा है, तो इस तरह से यहाँ पे आपको केबी करके कुछ भी लिखा होगा, ये यहाँ पे एग्जैक्ट वैसा ही आपको टाइप कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे सिक्सटी फोर बी से सिस्टम के लिए दिखेगा, ए आर एम सिस्टम के लिए आप यहाँ से कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा आपके केस में कौन सा सिस्टम है, उसके हिसाब से यहाँ पे आपको डाउनलोड करना है। मेरे केस में ये वाला है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से इसको डाउनलोड कर लूंगा। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यानी तो आपके केस में इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी डाउनलोड करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने इसको डाउनलोड किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा।
अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको ओपन पे क्लिक कर देना है। ओपन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पे इंस्टॉलेशन होना शुरू हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे update हो जाएगा। update होने के बाद आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको जो वर्जन इंस्टॉल नहीं हो रहा था वो वर्जन यहाँ पे इंस्टॉल हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट टाइम से जो भी update आएगा आप उस update को update कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगा। इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इस मेथड के थ्रू आप किसी भी update के अंदर कोई भी एरर आता है तो इसको आप फिक्स कर सकते हैं। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर फिर से आपको ब्राउजर ओपन कर लेना है। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टैप कर देना है विंडो इलेवन। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा विंडो 11 इंस्टॉल असिस्टेंस, इसके ऊपर आपको डाउनलोड कर देना है। यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर दीजिएगा। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो पास सेलेक्ट करके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद प्रॉपर्टी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो इसको आपको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि नहीं दिखता है तो ओके करके बाहर आ जाना है। इसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में इंस्टॉल नहीं होगा तो यहाँ से आप नेक्स्ट नेक्स्ट करके इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि आपके केस में यही वाला ई रन नहीं होता है तो यहाँ पे आप राइट क्लिक करके प्रॉपर्टी पे क्लिक करके इसके बाद कंपेटिबिलिटी पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेवन एट यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे रन एडमिनिस्ट्रेटर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप अप्लाई पे क्लिक करके इसको ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप रन करके देख लीजिएगा, आपके केस में ये रन हो जाएगा। उसके बाद इसको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर मान लीजिए फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता तो आपको क्या करना है, फिर से यहाँ पे आपको आना है। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा download window 11 disk image ISO। यहाँ पे आपको अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ से आप अपने हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद इस तरह से आईएसओ डाउनलोड करने के लिए आएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ से क्लिक करके आपको आईएसओ फाइल डाउनलोड कर लेना है। तो डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहाँ आपने इसको डाउनलोड किया, वहाँ पे आपको आईएसओ फाइल दिख जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपके केस में इस तरह से आईएसओ फाइल दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है, या नहीं तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको आप माउंट कर सकते हैं। माउंट करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सेटअप दिख जाएगा, इसके ऊपर आप राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये रनिंग होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से यहाँ पे रन होना शुरू हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है।
इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, एक्सेप्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको पहला वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट करना है। ये सेलेक्ट करेंगे तो क्या होगा, आपका जो भी सेटिंग होगा, जो भी फाइल होगा, जो भी ऐप होगा एज it रहेगा। मान लीजिए आपके केस में सी ड्राइव के अंदर जितना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल है और जो भी आपने सेटिंग करके रखा है, जो भी आपने ऐप इंस्टॉल करके रखा है या नहीं तो जो भी फाइल है वो एज it रहेगा, उसको डिलीट नहीं करेगा, बस सिंपली उसको update कर देगा। तो ये वाला ऑप्शन आप ट्राई कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे चेक फॉर update के ऊपर क्लिक करके देखेंगे तो इस तरह से आपके केस में भी update होना शुरू हो जाएगा। पहले आप देख रहे थे यहाँ पे एक एरर आ रहा था, अभी यहाँ पे कोई एरर नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.